Hi friends, thanks for stopping by. This is Vineet Man right here and you are watching ONS Study Circle. आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं TCS interview questions and answers के बारे में। हमने एक कम्युनिटी टैब में पोल किया था जिसमें 90 से 91% व्यूवर्स ने ये कहा है कि आप इस पर वीडियो लेके आएँ और दो ही दिन में हमें 200 से ज़्यादा वोट्स इसमें मिले हैं। तो आइए फ्रेंड्स चलते हैं वीडियो की तरफ। वीडियो अच्छी लगती है फ्रेंड्स डेफिनेटली हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। यहाँ पे आपको काफ़ी सारी इंटरव्यू वीडियोस मिलती हैं, कंपनीज़ की इंटरव्यू वीडियोस मिलती है जैसे Capgemini, Genpact, Accenture etcetera etcetera. तो आइए फ्रेंड्स वीडियो को शुरू करते हैं। फ्रेंड्स पहला क्वेश्चन हो सकता है tell me something about services of TCS। इसमें कंपनी आपसे पूछ रही है कि कौन-कौन सी सर्विसेज जो हैं TCS provide करती है। तो बात कर लेते हैं कौन-कौन सी वो सर्विसेज है। पहले है क्लाउड सर्विसेज। क्लाउड से मतलब होता है जैसे हम जानते हैं कि एक जो डाटा होता है उसको डिवाइस में स्टोर ना करके क्लाउड में स्टोर कर दिया जाता है। तो कंपनी यहाँ पे कहती है कि ये जो है काम करने में काफ़ी ईजी होता है और कंपनीज को काफ़ी फास्ट रिजल्ट मिलते हैं। इससे कंपनी काफ़ी फास्ट काम कर सकती है और ईज़ ऑफ डाटा एक्सेस भी होता है, कहीं पे भी उसको एक्सेस किया जा सकता है। फॉर एग्जांपल अगर एक फाइल पेन ड्राइव में है तो आपको वो पेन ड्राइव लेके जानी पड़ेगी तभी आप उसको एक्सेस कर सकते हैं, लेकिन ऑनलाइन वो अगर डाटा है तो आप उसको ईजिली एक्सेस कर सकते हैं। कंपनीज के केस में भी यही बात होती है। अगला है फ्रेंड्स कंसल्टिंग। जैसे हमें नाम से ही पता चलता है TCS, तो ये जो है कंसल्टिंग सर्विसेज भी देती है अदर बिजनेसेस को, अपने क्लाइंट्स को कंसल्ट करती है और मैनेज करती है कि किस तरीके से वो जो बिजनेस है, जो उनके क्लाइंट्स है, वो अच्छी ग्रोथ अपॉर्चुनिटी ला सकते हैं और अपने बिजनेस को इम्प्रूव कर सकते हैं। अगला है फ्रेंड्स TCS इंटरैक्टिव। इसमें कंपनी कहती है कि वो अपने अंदर चेंज करती है ताकि वो अच्छी सर्विसेज ऑफर कर सके क्लाइंट्स को। अगला आता है फ्रेंड्स एनालिटिक्स एंड इनसाइट्स। अब TCS जो है अपने जो क्लाइंट्स को एनालिटिक्स देती है, इनसाइट्स देती है उनके बिजनेसेस के बारे में, ताकि वो अच्छे डिसीजंस ले सकें और अच्छी ग्रोथ अपॉर्चुनिटीज़ ले सकें। उसके बाद आता है friends internet of things. Internet of things से मतलब यहाँ पे ये है कि कंपनी जो है इंटरनेट के ज़रिए काम करती है, तो ये बूस्ट करता है कंपनी को। इंटरनेट से ये भी मतलब है कि जो डेटा है कंपनी का वो हर जगह अवेलेबल रहता है। जिससे मैंने पहले बात करी थी क्लाउड की, तो क्लाउड और इंटरनेट ये दोनों मिलके कंपनी को एक फास्ट ग्रो करने में मदद करते हैं। इंटरनेट नहीं होगा कंपनी के पास या क्लाउड नहीं होगा तो कंपनी अच्छे से ग्रो नहीं कर पाती। अगला है फ्रेंड्स ब्लॉकचेन। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट सर्विस है जो TCS देती है। इसमें क्या है इसको समझ लेते हैं। ब्लॉकचेन का मतलब होता है फ्रेंड्स जो भी कंपनी का डाटा है उसको किस तरीके से सिक्योर रखा जा सके ताकि वो डाटा हैक ना हो और कोई भी उसमें कोई गलत चेंज ना कर पाए। तो इस टेक्नोलॉजी को हम कहते हैं ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी।
अगली कुछ सर्विसेज है फ्रेंड्स जिसमें कंपनी कहती है कि वो इम्प्रूव कर रही है किस चीज़ को, कि जो सर्विसेज वो दे रही है क्लाइंट्स को, उनके बिजनेस को इम्प्रूव करने के लिए वो अपनी जो सर्विस दे रही है उसको भी इम्प्रूव करती है और क्लाइंट्स के बिजनेस को इम्प्रूव करने के लिए कुछ सर्विसेज बनाई हैं, उसमें ये सर्विसेज आती हैं जिनका नाम है enterprise applications, cognitive business operations, conversational experiences. अब हम बात करते हैं कुछ अलग सर्विसेज जो देती हैं कंपनी जिसका नाम है TCS। Automation and AI, automation और आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस। इसका मतलब क्या होता है कि कंपनी काफ़ी सारी चीज़ों का ऑटोमेटेड प्रोसेस बना देती है जिससे काम काफ़ी ईजी हो जाता है। और आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का यह है कि अपने आप मशीन लर्निंग से जो आर्टिफिशियल सिस्टम होता है कंपनी का वो डेटा को सॉर्ट कर देता है ताकि कंपनी उसको आगे आसानी से देख सके। अगला है friends engineering and industrial services. इसमें कंपनी इंजीनियरिंग को प्रमोट करती है। उसके बाद आता है साइबर सिक्योरिटी। सिक्योरिटी बहुत ज़रूरी है जब हम काम करते हैं इंटरनेट पे, तो यहाँ पे सिक्योरिटी के लिए सर्विसेज ऑफर करती है TCS। उसके बाद है क्वालिटी इंजीनियरिंग। इसमें इंजीनियरिंग की जो क्वालिटी है उसको इम्प्रूव करने पर ध्यान दिया गया। अब बात करते हैं फ्रेंड्स अगला क्वेश्चन क्या हो सकता है। अगला हो सकता है फ्रेंड्स कि TCS के प्रोडक्ट्स क्या क्या हैं। Tell me something about products of TCS। बात कर लेते हैं क्या क्या प्रोडक्ट्स हैं। प्रोडक्ट्स हैं friends TCS BANCS, TCS connected intelligence platform, Ignio, TCS iON, TCS Mastercraft, TCS Optumera, TAP, Chroma, TCS customer intelligence and insights, TCS intelligent urban exchange, Jeeli, TCS Omnistore, Quartz that smart ledgers. ये फ्रेंड्स हो गए प्रोडक्ट्स जो कंपनी के प्रोडक्ट्स हैं। अब है कंपनी के प्लेटफॉर्म, तो वह है TCS add, TCS BFSI platforms, ERP on cloud, TCS hubs. तो ये बात होगी फ्रेंड्स प्रोडक्ट्स और प्लेटफॉर्म्स के बारे में। अब हम बात करते हैं कि कौन कौन से क्वेश्चंस मोस्ट फ्रिक्वेंटली पूछे जाते हैं। इन क्वेश्चंस में सबसे पहला क्वेश्चन है फ्रेंड्स हमारे पास कि कितने कंट्रीज़ में TCS ऑपरेट करती है, in how many countries TCS operates. तो इसका आंसर है 19 कंट्रीज़। TCS जो है 19 कंट्रीज़ में ऑपरेट करती है। What are the TCS clients, इसके क्लाइंट कौन कौन से हैं? यह है Deutsche Bank, Infineon Technologies AG and ABB Limited. अगला है friend which is the biggest strength of TCS। इसकी जो बिगेस्ट स्ट्रेंथ है वो क्या है? वो इसका नेम है, क्योंकि ये बनती है टाटा ब्रांड नेम से। और जो टाटा का जो ब्रांड नेम है ये सेंचुरीज से बिजनेस एक्टिविटी में इन्वॉल्व है, काफ़ी सेंचुरीज से ये बिजनेस में है। तो TCS की सबसे बड़ी स्ट्रेंथ जो है इसका ब्रांड नेम है, जो है टाटा का ब्रांड नेम टाटा ग्रुप। और ये इसकी बिगेस्ट स्ट्रेंथ माना जाता है लीडरशिप में और इन्वेस्टमेंट में भी, क्योंकि जो लीडरशिप है वो इसी से आती है TCS की ब्रांड नेम से, और इन्वेस्टमेंट्स भी आती हैं।
अब हम बात करते हैं फ्रेंड्स कि टाटा ग्रुप क्या है, व्हाट इज़ टाटा ग्रुप। ये सारे क्वेश्चंस बहुत इंपॉर्टेंट हैं, इंटरव्यू में पूछे जाते हैं। टाटा ग्रुप है फ्रेंड्स एक multinational conglomerate manufacturer of automobiles. अब कॉन्ग्लोमरेट का मतलब क्या होता है, ये ऐसी कंपनी होती है, एक ग्रुप होता है, जैसे अपने नाम से पता चलता है टाटा ग्रुप, जो काफ़ी सारी छोटी छोटी कंपनी या काफ़ी सारी हम कंपनीज को कहते हैं मिला के जब एक कंपनी बनती है तो वो ग्रुप बन जाता है, जिसको हम नाम से जानते हैं कॉन्ग्लोमरेट। ये फ्रेंड्स इनके जो हेडक्वार्टर है वो मुंबई में स्थित हैं, महाराष्ट्र में। और इसको फाउंड कब किया गया है? ये फाउंड किया गया है फ्रेंड्स 1868 में बाय जमशेदजी टाटा। और फ्रेंड्स ये जो कंपनी है ये इंडिया में भी काम करती है, जैसे हमें पता है, और इंटरनेशनली भी ये काम करती है। और फ्रेंड्स अगला मोस्ट प्रोबेबली क्वेश्चन होता है, which are the companies that falls in Tata group. कौन कौन सी कंपनी आती है टाटा ग्रुप में? तो फ्रेंड्स उनका नाम है Tata consultancy services TCS, Tata Motors, Tata steel, Tata chemicals, Tata consumer products, Titan, Tata capital, Tata power, Tata advance systems, Indian hotels and Tata communications. और फ्रेंड्स अगला क्वेश्चन ये हो सकता है, tell us about any achievement of TCS. Friends 2015 में टीसीएस को 64 रैंक मिला है फोर्ब्स की वर्ल्ड्स मोस्ट इनोवेटिव कंपनीज में। बहुत ही अच्छा ही रैंक है, क्योंकि यहाँ वर्ल्ड की बात की जा रही है तो उसमें 64 और फोर्ब्स की लिस्ट है जो कि काफ़ी रेपुटेड लिस्ट मानी जाती है। तो काफ़ी अच्छी अचीवमेंट हम कह सकते हैं टीसीएस की। अब फ्रेंड्स अगला क्वेश्चन ये हो सकता है, why Tata is called Tata. Tata को टाटा ही क्यों कहा जाता है, कोई और नाम क्यों नहीं है? तो फ्रेंड्स जो इनके फाउंडर है जमशेदजी टाटा, उनका जो लास्ट नेम है टाटा, उसके बेस पे इस कंपनी का नाम रखा गया है टाटा। अब फ्रेंड्स बात करते हैं हम एक मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो पूछा जाता है जब हम बात करते हैं टीसीएस की, कि इसकी जो फाइव वैल्यूज़ हैं वो क्या हैं। तो ये है फ्रेंड्स इंटीग्रिटी। इंटीग्रिटी में फ्रेंड्स कंपनी कहती है कि हम ऑनेस्ट रहते हैं, ट्रांसपेरेंट रहते हैं अपने क्लाइंट के साथ। उसके बाद है रिस्पॉन्सिबिलिटी। रिस्पॉन्सिबिलिटी में कंपनी कहती है कि हम इन्वायरमेंट के लिए रिस्पॉन्सिबल हैं और सोशल प्रिंसिपल्स के लिए भी। हम ये चीज़ फॉलो करते हैं कि पीपल जो है हमेशा जो लगाएं कंपनी में उससे ज़्यादा रिटर्न उसको मिले। एक्सीलेंस में कंपनी बात करती है हमेशा highest standards of quality maintain करते हैं। अगला है फ्रेंड्स प्योनियरिंग। इसका मतलब होता है कि कंपनी कहती है कि हम चैलेंजेस लेने को ओपन है। उसके बाद आता है फ्रेंड्स यूनिटी। कंपनी कहती है कि हम मिल के काम करते हैं, हम इन्वेस्ट करते हैं अच्छे पीपल्स में और अच्छे रिलेशनशिप हम बिल्ड करते हैं। और फ्रेंड्स कुछ इन्फॉर्मेशन पे ध्यान देते हैं टीसीएस के बारे में। जैसे फ्रेंड्स आपको पता है कि टीसीएस जो है आईटी की कंपनी है, नहीं पता है तो हमने बता दिया है। इसको फाउंड कब किया गया है? 1968 में। अब इनके फाउंडर कौन है? फाउंडर हैं टाटा सन्स। हेडक्वार्टर्स हैं फ्रेंड्स टीसीएस के मुंबई महाराष्ट्र में। अब हम बात करते हैं कि सीईओ कौन है टीसीएस के, तो उनका नाम है राजेश गोपीनाथन।
अब बात करते हैं फ्रेंड्स इसकी इनकम के बारे में। TCS का जो रिवेन्यू है 2020 का पूरा डाटा है, 2020 में कितना रिवेन्यू है तो यह है तेईस billion dollars revenue. Operating income कितनी है 5.9 बिलियन डॉलर्स। नेट इनकम कितनी है 4.5 बिलियन डॉलर्स। ऑपरेटिंग इनकम में से जब हम ऑपरेटिंग खर्चे हटा देते हैं, एक्सपेंसेस हटा देते हैं, तो हमें नेट इनकम मिलती है। टोटल एसेट्स कितनी है 17 बिलियन डॉलर्स। टोटल इक्विटी कितनी है 160 बिलियन डॉलर्स। कितने एम्प्लॉयज़ काम कर रहे हैं 2021 का ये डाटा है, जून में five lakh nine thousand and fifty eight. तो फ्रेंड्स ये वीडियो थी आज TCS interview questions and answers के बारे में। I hope आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। Thanks for watching, thanks for your time.